मित्रों, समाचार पत्रों का एक अनूठा विश्व जनतंत्र में पनपता है। जनतंत्र और समाचार पत्र, इन दोनों का एक दूसरे से ऐसा अनूठा संबंध है कि एक के सिवा दूसरा पनप नहीं सकता, बढ़ नहीं सकता, रह नहीं सकता। जनतंत्र में लोगों की आवाज़, वॉइस ऑफ पीपल, अगर शासनकर्ताओं के तक पहुंचना चाहिए तो उसका माध्यम बनता है समाचार पत्र या मीडिया। और सरकार पर और समाज पर जो नज़र रखता है, सर्विलेंस लगता रखता है, वो है समाचार पत्र या मीडिया। अगर जनतंत्र अक्षुण्ण रखना है तो उसके लिए ज़रूरत है कि समाचार पत्र स्वतंत्र हो, मीडिया स्वतंत्र हो, मीडिया की अभिव्यक्ति स्वतंत्र हो। और अगर मीडिया स्वतंत्र रहना चाहता है तो केवल और केवल जनतंत्र में ही मीडिया स्वतंत्र रह सकता है। जहाँ जनतंत्र नहीं, वहाँ मीडिया की या समाचार पत्रों की या प्रेस की स्वतंत्रता रह नहीं सकती। तो यूँ कह सकते हैं हम लोग कि अगर मीडिया की स्वतंत्रता, प्रेस की स्वतंत्रता अक्षुण्ण रखनी है तो वो केवल और केवल जनतंत्र की व्यवस्था में ही हो सकती है। तो यूँ यूँ भी कहा जा सकता है कि मीडिया या प्रेस की स्वतंत्रता केवल और केवल जनतंत्र में ही बढ़ सकती है, फूल सकती है। और जनतंत्र का जो दायित्व है और जनतंत्र का जो कार्य है वो सही ढंग से चल रहा है या नहीं चल रहा है, इस पर मीडिया नज़र रखती है। अगर जनतंत्र प्रगल्भ करना है तो उसके लिए मीडिया का व्यवहार भी प्रगल्भ होने की ज़रूरत है। इसलिए मीडिया का जो विश्व है वो जनतंत्र पर नज़र रखता है और जनतंत्र जो है मीडिया का विका, मीडिया का विकास होने के लिए एक अवसर निर्माण कर देता है। इसलिए जनतंत्र और प्रेस की स्वतंत्रता एक दूसरे से जुड़े हुए हैं, एक दूसरे पर निर्भर है और उनकी आत्मनिर्भरता केवल एक दूसरे पर अवलंबित है। तो ये कह सकते हैं कि आपको अगर प्रेस अच्छे ढंग से फले फूल फूलने का अवसर मिलना आप चाहते हैं तो वो केवल अच्छे जनतंत्र में संभव हो पाता है। आज भी विश्व के कम से कम 45 देशों में जनतंत्र नहीं है, इसलिए वहाँ फ्री प्रेस या प्रेस की स्वतंत्रता भी नहीं है।
देश, विश्व के कम से कम सत्तर ऐसे देश हैं जहां प्रेस की स्वतंत्रता पूरी तौर पर नहीं है, वो पार्शल है, अर्ध अर्ध स्वतंत्रता उन्हें प्राप्त है। और कुछ विश्व के अस्सी देश ऐसे हैं जहां प्रेस को स्वतंत्रता है, क्योंकि वहां जनतंत्र अच्छी तरह से चल रहा है, प्रगल्भ है। अपना भारत देश भी उसमें का एक देश है जहां जनतंत्र अच्छी तरह से चल रहा है। विगत छः दशकों से जनतंत्र ने अपना एक एक अपना एक ठहराव पाया है। उसके साथ साथ अपनी प्रेस भी दिन ब दिन अपनी अहमियत बढ़ाते हुए चल रही है, अच्छे तरह से काम कर रही है। इसलिए समाचार पत्रों का समाज में और जनतंत्र में एक अभिन्न अंग के रूप में कार्य बहुत महत्वपूर्ण रहता है। अब ये समाचार पत्र का विश्व है कैसा? जैसे मैंने कहा ये अनूठा विश्व है। किस तरह से अनूठा है? देखिए, समाचार पत्र क्या है? समाचार पत्र एक मुद्रित माध्यम है जिसमें समाचार हमें मिलते हैं, न्यूज़ हमें मिलती है और विचार भी हमें मिलते हैं। उसमें विजुअल्स या चित्र मिलते हैं, ग्राफिक्स या आरेखन भी मिलता है। और समाचार और विचार, इन दोनों का प्रतिबिंब समाचार पत्रों में आशय के रूप में, कंटेंट के रूप में हमें मिलता है। ये तो कहा जाता है कि समाचार पत्र सूचना का व्यवहार करती है, सूचना बिकती है और सूचने, सूचना बिकने का कार्य समाचार पत्र करता है। और ये सूचना जो है उसके लिए पाठक जो है, ग्राहक जो है, उसके लिए समाचार पत्र के लिए पैसे देते हैं। विश्व विश्व में कुछ ऐसे समाचार पत्र है जो पेड न्यूज़पेपर कहा जाता है, उसके लिए पाठक पैसे देकर समाचार पत्र लेते हैं, जैसे भारत में आमतौर पर वो बात है। कहीं-कहीं विश्व के कई देशों में फ्री मुफ्त समाचार पत्र भी दिया जाता है, जिसका चलन जो है केवल एडवर्टाइजमेंट के रूप में होता है। तो इस तरह से ये जो समाचार पत्र का जो कार्य चलता है उसमें ये कह सकते हैं कि समाचार पत्र क्या है, उसे कहा जाता है periodic print publication containing news and views and information along with visuals and graphics. एक कालबद्ध, एक मुद्रित प्रकाशन है जिसमें समाचार है, जिसमें विचार है, जिसमें चित्र है, जिसमें आरेखन है और उसका समावेश जिसमें किया जाता है वो समाचार पत्र है। अभी समाचार पत्र किस किस रूप में हो आते हैं? एक डेली न्यूज़पेपर है, दैनिक समाचार पत्र है जो हर रोज़ प्रकाशित किए जाते हैं, उसे हम दैनिक समाचार पत्र कहते हैं।
वीकली न्यूज़पेपर्स हैं जो जिसे हम साप्ताहिक कहते हैं, साप्ताहिक वीकली उसका प्रकाशन होता है। कुछ कुछ पत्रिकाएं पखवाड़े में एक बार प्रकाशित होती है, उसे हम फोर्टनाइटली कहते हैं। तो वो एक उस तरीके का समाचार पत्र आता है जिसमें आमतौर पर न्यूज़ के बजाय ज़्यादा स्टोरीज़ आती हैं और स्टोरीज़ दिए जाते हैं। उसके बाद आता है मासिक पत्रिकाएँ। तो मासिक पत्रिकाओं में महीने में एक बार वो पत्रिका आती है और जिसमें अलग अलग तरीके की पत्रिकाएँ निकलती हैं, उसका प्रकाशन होता है। उसके बाद त्रैमासिक के रूप में कुछ पत्रिकाएँ निकलती हैं। ज़्यादातर रिसर्च जर्नल जो रहते हैं, अनुसंधान की पत्रिकाएँ रहते हैं, वो पत्रिकाएँ त्रैमासिक के रूप में निकलती हैं। कुछ षण्मासिक रहती है और साल में दो बार निकलती है और उसे षण्मासिक पत्रिकाएँ कहते हैं। रिसर्च जर्नल्स आमतौर पर इस तरीके से निकलती हैं। कुछ प्रकाशन जो है साल में एक बार ही निकलता है, उसे वार्षिकी कहा जाता है और ये एनुअल जो है वार्षिक अंक निकलता है। जैसे मराठी में दिवाली के उपलक्ष्य में दिवाली वार्षिकांक निकलता है। ऐसे काफ़ी अवसर होते हैं कि इस तरीके के विशेषांक प्रकाशित किए जाते हैं। ये तो एक मुद्रित माध्यमों का एक कार्य है, पत्रिकाएं हैं। अभी अगर हम समाचार पत्रों की ओर आते हैं तो उनमें तीन तरह के समाचार पत्र होते हैं। एक जो है जनरल इंटरेस्ट न्यूज़पेपर्स, जिसे हम कहते हैं कि आम रुचि के न्यूज़पेपर्स, समाचार पत्र, अखबार, जिसमें सब तरह के न्यूज़ इकट्ठा हमको पढ़ने मिलते हैं। जैसे हम दैनिक समाचार पत्र पढ़ते हैं हर रोज, वो सब समाचार पत्र ये जनरल इंटरेस्ट न्यूज़पेपर कहे जाते हैं। कुछ समाचार पत्र ऐसे होते हैं जिसे हम कहते हैं स्पेशल इंटरेस्ट न्यूज़पेपर्स, विशेष रुचिकर समाचार पत्र, अखबार। ये जो अखबार ऐसे होते हैं जिसमें एक विशिष्ट विषय से संबद्ध जानकारी दी जाती है, जिसमें न्यूज़ आएगी, समाचार आएंगे और विचार भी आएंगे। जैसे इकोनॉमिक्स टाइम्स है, एक आर्थिक विषय से संबद्ध समाचार पत्र है, उस पर बिजनेस और इकोनॉमिक्स की गतिविधियां उसमें आ जाती है। अर्थशास्त्र आता है, उद्योग आता है, बिजनेस का, व्यापार का, सब व्यापार उद्यम की बात उसमें आ जाती है। इस तरह से विशेष रुचि के समाचार पत्र आते हैं। कुछ समाचार पत्र हैं जिसे कह सकते हैं हम कि स्पेशल सेक्टर न्यूज़पेपर्स आते हैं। तो ये समाचार पत्र हैं कि जो कम्युनिटी न्यूज़पेपर के रूप में जाने जाते हैं, समुदाय समाचार पत्र जाने जाते हैं। जैसे ग्रास रूट है प्रेस इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया का, जो ग्रामीण स्तर पर समाज के हित में जो काम करते हैं उनके आ, उनकी उनके बारे में जानकारी दी जाती है। ऐसे समाचार पत्र हैं। कोई एन जी ओज़ हैं, स्वयंसेवी संस्थाएं हैं, वो समाचार पत्र चलाते हैं, उसे भी हम ये कम्युनिटी न्यूज़पेपर कहते हैं। अभी ये तो न्यूज़पेपर के टाइप हमने देखे, प्रकार हमने देखे। अभी हम चलते हैं भारत की समाचार पत्र के इतिहास की ओर। देखिए, भारत में जो समाचार पत्र का प्रारंभ हुआ, श्री गणेशा हुआ, कब हुआ है? तो पहले तो उसके लिए ज़रूरत है त, तकनीक के तौर पर कि मुद्रण कला हो, प्रेस हो, प्रिंटिंग प्रेस हो। तो भारत में 1556 में पोर्तुगीज़ लोगों ने मुद्रण कला भारत में लाई, गोवा में, और पहला बाइबल का किताब छपने का प्रयास गोवा में 1561 में किया गया। उसके बाद कोचिन में प्रेस निकला, उसके बाद बम्बई में प्रेस निकला और 1805 में एक बहुत ही क्रांतिकारक घटना मुद्रण कला के क्षेत्र में हुई। वो ये हुई कि चार्ल्स विल्किंस ने देवनागरी में टाइप बनवाया। उसके कारण हिंदी में और मराठी में मुद्रण करना संभव हो पाया। तो एक बहुत ही एक क्रांतिकारी टप्पा था कि जिसके कारण भारतीय भाषाओं में मुद्रण का प्रारंभ करना शुरुआत हो पाई। तो एक विचार, अभिव्यक्ति, ज्ञान, विज्ञान, ये सारी चीज़ें छपवा कर उसको परमानेंट करने का, स्थायी रूप देने का कार्य इस मुद्रण कला ने किया। और मुद्रण कला के होते हुए ही, उसके आधार पर ही समाचार पत्रों की नींव डाली गई। तो इसलिए प्रिंटिंग टेक्नोलॉजी, मुद्रण कला और समाचार पत्र, इनका ये संबंध है। जैसे ये मुद्रण कला जो है उसकी माता है और ये लड़का लड़कियां जो है ये समाचार पत्र और मासिक पत्रिकाएं हैं, किताबें ही उससे निकली है। तो ये सब पब्लिकेशन का, प्रकाशन का जो पूरा विश्व है वो मुद्रण कला के आधार पर बढ़ा है, पला है। इसके साथ ही हमारे देश में अंग्रेज़ों का शासन था और अंग्रेज़ों के शासन से देश में जो सुधारणाएं हुई हैं, प्रगति हुई है, उसमें ये विज्ञान और विज्ञान का जो प्रसार उनके माध्यम से हुआ, नया तकनीक आ गया, तो मुद्रण कला भी उनके साथ आई और समाचार पत्रों का भारत में प्रारंभ भी उनके कारण हुआ है, ऐसा हम कह सकते हैं।
क्योंकि कलकत्ता उनकी ईस्ट इंडिया कंपनी की राजधानी थी, तो वहाँ से ब्रिटिशों ने पहला प्रयास किया कि अपना भारत में एक समाचार पत्र निकले और वो समाचार पत्र बंगाल गैजेट के नाम से जाना जाता है और 29 जनवरी 1780 में ये समाचार पत्र कलकत्ता से निकला और जिसे जेम्स ऑगस्ट हिकी ने शुरुआत की। ये एक अंग्रेज़ था, फाउंडिंग एडिटर था, उसका संपादक था और भारत के पत्रकारिता का इतिहास का आरंभ स्थल अगर कहा जाए तो जेम्स ऑगस्ट हिकी था। और जेम्स ऑगस्ट हिकी ने केवल अपना एक बंगाल गैजेट निकाला, एक समाचार पत्र की नींव डाली, शुरुआत की, ऐसा ही नहीं, तो उन्होंने समाचार पत्र की स्वतंत्रता, प्रेस की स्वतंत्रता, इसके लिए लड़ाई लड़ी। इसके लिए ईस्ट इंडिया कंपनी का, ब्रिटिश ब्रिटिश सरकार का उन्होंने मतलब काफ़ी क्रोध अनुभव किया और उन्हें निष्कासित भी किया गया, उनको वापस इंग्लैंड भेजा गया। क्या कहते थे वो? जेम्स ऑगस्ट हिकी का बहुत ही एक प्रसिद्ध विचार है जो आज की दौर में भी बहुत महत्वपूर्ण हो सकता है। उन्होंने कहा था, उनकी फिलॉसफी थी, वो कहते थे, my newspaper is open for all but influence by none. मेरा जो बंगाल गैजेट समाचार पत्र है, ओपन फॉर ऑल, सबके लिए खुला है, सबके विचार, सबके दृष्टिकोण, सबके मत उसमें प्रतिबिंबित हो सकते हैं, लेकिन इन्फ्लुएंस बाय नन, लेकिन किसी का भी प्रभाव हम पर नहीं हो सकता है, कोई भी हम हम पर दबाव नहीं डाल सकता है, किसी के भी दबाव में यह समाचार पत्र नहीं आएगा। इस तरह उनकी जो फिलॉसफी थी, उनके जो विचार थे, दृष्टिकोण था, इतना सही था कि वो फिलॉसफी आज के दौर में इतने विकसित पत्रकारिता को भी निर्वहन करना असंभव सा लगता है। इतना उन, इतनी उनकी सोच और उनका विचार बहुत प्रगाढ़ था और उन्होंने उस पर अनुभव किया, कार्य किया और उसकी सज़ा भी उन्हें भुगतनी पड़ी। सो प्रेस की स्वतंत्रता के लड़ाई की नींव भी जेम्स ऑगस्ट हिकी ने भारत में डाली है, यह हमको मानना पड़ता है। उसके बाद क्या हुआ, बम्बई में समाचार पत्र निका निकला, बम्बई बॉम्बे गैजेट के रूप में 1709 में। 1812 में बम्बई में एक प्रेस शुरुआत हुई और उसके आधार पर बम्बई कुरियर शुरू हुआ। 1822 में गुजरात समाचार नाम का जो समाचार पत्र है उसने काफ़ी, उसका एक रिकॉर्ड है कि एक ये समाचार पत्र कम से कम डेढ़ सौ साल चला हुआ समाचार पत्र है, आज भी वो प्रकाशित होता है। तो उसकी ये पूरा समाचार पत्रों का एक दौर शुरू हुआ, नया दौर कह सकते हैं शुरू हुआ और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, नए विचारों का लोगों तक प्रसार करने का कार्य, सूचना का प्रसार करने का कार्य इन समाचार पत्रों ने प्रबोधन का कालखंड उनके कारण ही शुरुआत हुआ। भारतीय भाषाओं का समाचार पत्र है, उसका आरंभ मिरातुल अखबार 1822 में हुआ और पहला हिंदी समाचार पत्र जो है उदंत मार्तंड, जो वाई के शुक्ला जी ने कोलकाता से ही शुरुआत किया और वो उसके फाउंडिंग एडिटर थे। ये भी समाचार पत्र जो है उसका विचार और दृष्टिकोण भी पत्रकारिता के स्वतंत्रता के लिए काफ़ी अहम माना जाता है। मराठी का पहला समाचार पत्र दर्पण निकला 1832 में, शुरुआत हुई उसकी बम्बई से और बाल शास्त्री जाम्बेकर उसके पहले संपादक रहे। उन्होंने भी काफ़ी जानकारी और ज्ञान लोगों तक पहुंचने की भरकस कोशिश की। समाज सुधार का भी उन्होंने कार्य किया और मुझे लगता है समाज सुधार का कार्य, विज्ञान और ज्ञान का प्रसार का कार्य और भारत में नए विचारों की नींव डालने का कार्य इन समाचार पत्रों ने और आरंभिक सभी संपादकों ने किया है। तो ये कह सकते हैं कि प्रबोधन का जो कालखंड भारत में निर्माण हुआ, उस निर्माताओं में जैसे समाज के समाज सेवक थे, उसके साथ साथ ये समाचार के संपादक भी, समाचार पत्रों के संपादक भी थे, जिन्होंने आम लोगों तक नया विचार, नई सोच, नया दृष्टिकोण और आधुनिकीकरण की चिंतन और सोच लोगों तक पहुंचाने की भरकस कोशिश की। एक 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 भी इसके साथ साथ ये भी आ, मानना पड़ता है और जाना जाता है कि जैसे जैसे समाचार पत्रों का प्रभाव बढ़ते गया, वैसे वैसे अंग्रेज़ों को ये समाचार पत्र चुभने लगे, क्योंकि वो लोगों की बात व्यक्त करने लगे थे, सच्चाई लोगों के सामने उजागर करने लगे थे और उसका प्रभाव शासन पर हो रहा था, ब्रिटिश सरकार पर हो रहा था और उन्होंने फिर उन पर पाबंदियां लगाने की कोशिश की। जैसे जेम्स ऑगस्ट हिकी का समाचार पत्र बंद किया और उसे वापस भेजा गया, उसी तरह से आगे चलकर जैसे जैसे सच लोग उजागर करने लगे समाचार पत्रों में, संपादक लिखने लगे, अपने विचार व्यक्त करने लगे, वैसे वैसे उन पर पाबंदियां आने की शुरुआत भी हुई। और उसी कारण 1910 में 50 अंग्रेजी समाचार पत्र और दो सौ बहत्तर भारतीय भाषाओं के समाचार पत्र को in under Indian press act बनाया गया और उस एक्ट के तहत पाबंदी लगाई गई। इसके साथ साथ ब्रिटिश कंपनी ने ये देखा गया कि जैसे जैसे अपना स्वतंत्रता का आंदोलन बढ़ते गया, उसके साथ साथ समाचार पत्रों का चलन भी बढ़ते गया, प्रभाव भी बढ़ते गया और उसी कारण ईस्ट इंडिया कंपनी और ब्रिटिशों ने समाचार पत्रों पर ज़्यादा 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 से ज़्यादा पाबंदी लाने का प्रारंभ किया। और उसके कारण क्विट इंडिया मूवमेंट के दरमियान ऐसा आ, हम अनुभव करते हैं कि उन्नीस सौ बयालीस में काफ़ी समाचार पत्रों पर पाबंदियाँ लगाई गई। फिर भी पैरेलल जिसे कहते हैं कि पैरेलल समाचार पत्र निकले और जो अपना आंदोलन चला था वो आंदोलन के समाचार पत्र निकले, लोगों ने उनको पहुंचा दिया। एक समाचार पत्र दस-दस गांवों में पढ़ा जाता था और लोगों तक आंदोलन की बात पहुंच जाती थी। तो एक अंडरग्राउंड न्यूज़पेपर का एक ज़माना आया जिसके कारण पाबंदी थी, फिर भी समाचार पत्र निकले। मराठी में एक समाचार पत्र का ऐसा एक उदाहरण है जो अपूर्व उदाहरण कहा जा सकता है। एक ही समाचार पत्र, एक तरफ निजाम ने, हैदराबाद के निजाम ने पाबंदी लगाई, दूसरी तरफ ब्रिटिशों ने पाबंदी लगाई और दस अलग-अलग नाम ने लेकर एक नाम पर पाबंदी आ गई तो दूसरे नाम से, दूसरे नाम पर पाबंदी आई, तीसरे नाम से, और अलग-अलग जगह से समाचार पत्र निकला और आगे चलकर वो मराठवाड़ा नाम से आ, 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 समाचार पत्र निकला। आक्रू वाघमारे जी उसके संपादक रहे। तो ऐसे बहुत सारे भारतीय भाषाओं में संपादक बने जिन्होंने समाचार पत्रों की अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, प्रेस की स्वतंत्रता और देश के स्वतंत्रता का विचार और देश के लोगों के विचारों की अभिव्यक्ति करने का प्रयास किया। ऐसा कहा जाता है कि प्रेस को कैसा होना चाहिए? प्रेस को होना चाहिए कि आ, वो आम आदमी की आवाज़ हो, बेजुबान की जुबान हो। तो जो अपने विचार, अपना दुख व्यक्त नहीं कर सकते, उनका दुख, उनका विचार, उनकी सोच, उनकी समस्याएं, उनका संघर्ष जो व्यक्त करता है वो समाचार पत्र है, वो संपादक है, वो पत्रकार है। तो यही, यही कारण हुआ कि उस आंदोलन की सब बातें समाचार पत्रों में आने लगी। उसी, उसी के साथ साथ एक और दौर स्वतंत्रता के आंदोलन के साथ साथ चला, वो समाज सुधार की समाचार पत्रों की, पत्रों की बात आती है। जैसे डॉक्टर बाबा साहब भीमराव अंबेडकर जी ने अपने खुद के समाचार पत्र मूक नायक निकाला, बहिष्कृत भारत निकाला और समता निकाला, और उन्होंने ये कोशिश की कि देश के जो दलित वर्ग है उनको नागरिकता के अधिकार नहीं है, उनको मानव मानवीय व्यवहार नहीं किया जाता, उनकी उपेक्षा की जाती है, तो उन, उनकी समस्याएं, उन, उनका संघर्ष व्यक्त करने के लिए उन्होंने मूक नायक समाचार पत्र शुरुआत किया, बहिष्कृत भारत समाचार पत्र शुरुआत किया और उसके माध्यम से उन्होंने समाज सुधार की पत्रकारिता की भी नींव डाली। महात्मा फुले जी उनके पूर्व थे जिन्होंने सत्यशोधक समाज की शुरुआत की। उन्होंने भी महिलाओं के अधिकार, महिलाओं का शिक्षण और उसके साथ साथ सामाजिक न्याय की पत्रकारिता का आरंभ किया। दीन मित्र जैसे समाचार पत्र उनकी सत्यशोधक चल, सत्यशोधक मूवमेंट में काफ़ी समाचार पत्र पुणे से निकले हैं, कोल्हापुर से निकले हैं और बड़ौदा से निकले हैं, इंदौर से निकले हैं, जिन समाचार पत्रों में समाज सुधार की पत्रकारिता की। तो एक साथ देश की स्वतंत्रता का आंदोलन, उसमें भी ये पत्रकारिता शरीक हुई और उसके साथ साथ समाज सुधार का आंदोलन था, उसमें भी ये पत्रकारिता शरीक हुई। लोकमान्य तिलक जी ने केसरी निकाला, जो केसरी के अगरकर जी भी संपादक थे, गोपाल गणेश अगरकर जी, और उन दोनों में ये वैचारिक मतभेद थे। मतभेद ये था, तिलक जी देश की स्वतंत्रता पहले चाहते थे, राजकीय स्वतंत्रता, राजनीतिक स्वतंत्रता चाहते थे, और अगरकर जी का ये कहना था कि समाज में सुधार भी होने की ज़रूरत है और अगर समाज सुधार नहीं होते तो स्वतंत्रता मिलने पर भी लोगों को, आम लोगों को स्वतंत्रता नहीं मिल पाएगी, और जो हम अभी भी वो वो चीज़ अनुभव कर रहे हैं। अगरकर जी ने फिर उनसे हटकर सुधारक नाम का एक समाचार पत्र निकाला और वो भी उन्होंने चलाया। तो एक एक ऐसा बहुत बड़ा दौर चला और उसके बाद लोकमान्य तिलक से प्रेरणा लेते हुए मध्य प्रदेश में भी जैसे हिंदी हिंदी का केसरी निकला है और काफ़ी सारे संपादकों ने उनसे प्रेरणा लेते हुए हिंदी में काफ़ी समाचार पत्र शुरुआत किए और देश की स्वतंत्रता में वो सब लोग जुड़ गए।
कार्यक्रम के इस भाग में हमने चर्चा की आज़ादी के पहले भारतीय समाचार पत्रों के इतिहास और समाज सुधार में उनके योगदान पर। अगले भाग में हम चर्चा करेंगे स्वतंत्रता के पश्चात भारतीय समाचार पत्रों के इतिहास और पत्रकारिता की भूमिका पर।